हुआ हो कि अक है लो फ्रेंब्स स्थिश मेबट करें ट्रेप्र आपका स्वागत है आच के टेनिय्व लाइन में हम सीखते हैं इसकि प्लेश ओनलायं बटन पा यूज कैसे किया जाए प्लेस ओनलाइN बटन जो है वो हमने यहाँ पे टॉप पे दिया हुआ है यह प्लेस ओनलाइN बटन है इसके रहाएज करने पर इसकी प्रोपाटियस अपन होती है तो ये सारी properties का use कैसे किया जाए चलिए हम सीखते है इसके लिए हमको normally एक line चाहिएगा जो line हम draw करेंगे उसके उपर place on line tool का हम use करेंगे जैसे कि एक line मैंने यहाँ पे draw कर ली है इसके साथ हमें जो object उसके उपर place करना है वो यहाँ पे हम draw कर लेते हैं जैसे यहाँ पे मैं ए इंगल्स वगेरा में यहाँ पे सेट करते हैं इसमें में चीज जो है हमको mark रखनी है वो है कि जो line हम draw कर रहे हैं उसके उपर जो object हम डालने वाले हैं वो object always first stitch पे आना चाहिए जो यहाँ से line सूरू होते है उसके बाद जो first stitch आता है उसके point पे exactly आना चाहिए तो देखते ह यह जो properties है उसको हम normally left click करके देखेंगे तो यहाँ पे जो हमने object ग्रो किया था वो object पूरी line के उपर प्लेस हो चुका है तो यहाँ पर आप देखोगे तो जो stitch हमने first stitch से सुरू किया था उसके बाद वो एक stitch steep करेगा उसके बाद वो same object वापिस यहाँ पे बिठाएगा तो यह हो गया normal place online का basic इसी को हम आगे देखते है कि इसके अंदर जो options दिये है वो कैसे use करते है जैसे हमने line select किया उसके बाद हम object select करेंगे shift करेंगे इसी के साथ place online की property open करेंगे यहाँ पे option दिया हुआ है mirror alternative motif mirror alternative motif कैसे work करेगा जो line के उपर हमने पहले normally place किया था था वो सारे stitches पर अपना object विठा रहा था अब हमने यहाँ पर mirror alternative motif motif कर दिया है इसी के साथ हम यहाँ पर left click करेंगे तो आप देख सकते है कि mirror alternative यह place कर रहा है कि एक object जो था वह राइट पे है दूसरा left पे है वह हिसाब से divide करके एक stitch छोड़के एक stitch पे वह place करता रहेगा इसी के सा पे का दूसरा option है mirror alternative at same point अभी जो हमने देखा mirror alternative motif जो हर एक stitch को alternate side पे place कर रहा है था अगर हम यहाँ पे mirror alternative motif at same point अगर यूज करेंगे तो यह एक ही stitch के उपर आमने सामने दोनों साइट पे यह place करेगा तो यह जो information थी वह थी place online की basic information advanced information के लिए हम next video में देखते हैं हुआ हुआ है